SBI yono application. हाँ दोस्तों, ऐसे तो इसके बारे में इस चैनल में और एक वीडियो आपको मिल जाएगा, लेकिन बहुत सारे यूजर्स के कमेंट पर हम एक वीडियो फिर से ला रहे हैं, क्योंकि दोस्तों कुछ छोटी बड़ी अपडेट आते ही रहते हैं, नए नए अपडेट आते रहते हैं। उस वीडियो का बहुत दिन हो गया, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि username अगर आप भूल जाते हैं, password अगर आप भूल जाते हैं तो नया username और password कैसे आप बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल पाँच मिनट में और अपने से अपने मोबाइल से। आपको कंप्यूटर लैपटॉप की ज़रूरत नहीं है। हाँ दोस्तों, इस चैनल में आपको जितनी भी सारी वीडियो मिलेंगे आप सारे वीडियो को अपने मोबाइल से मैनेज कर सकते हैं, अपने मोबाइल से आप उस सेटिंग को कर सकते हैं। जो भी एप्लीकेशन के बारे में हम बताते हैं, जो भी username password बनाने के लिए आपको बताते हैं, वो सारा चीज़ आप मोबाइल से कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि अगर आप username और password भूल जाते हैं तो उसको कैसे आप दोबारा से reset कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, अगर आपके मोबाइल एप्लीकेशन में, आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन है योनो का, तो आप उसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको ये सिम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो सिम सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड में क्लिक करते हैं, तो वहाँ पे आपसे username और password के मांगा जाता है। लेकिन आप अगर username भूल जाते हैं और password भी भूल जाते हैं तो उसको किस तरह से आप लॉगिन करना है, तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में आपको username पूछ रहा है और नीचे में password पूछ रहा है, लेकिन और यहाँ पे आपको कोई भी ऑप्शन नहीं है password फॉरगेट का या फिर username फॉरगेट का, कहीं पे आपको कोई भी ऑप्शन नज़र नहीं आता है। सिर्फ आपको username और password यहाँ पे डाल के सबमिट करने का ऑप्शन आता है। तो चलिए आपको हम बताते हैं किस तरह से आप username और password को यहाँ पे नया बना सकते हैं। आपको गूगल या फिर क्रोम को ओपन कर लेना है, अपने ब्राउज़र में कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने मोबाइल में। तो यहाँ पे हम गूगल को ओपन कर लिए और यहाँ पे आपको लिखना है SBI online banking. यहाँ पे देख सकते हैं ऑन SBI का ये ऑफिशियल साइट है, यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल साइट है, यहीं पे आपको लॉगिन करना है। तो चलिए यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ऑफिशियल साइट यहाँ पे आ गया है, इसे हम लॉगिन कर लेते हैं, इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने में डेस्कटॉप नज़र आएगा। आप इसे नीचे से भी देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे लॉगिन का बटन यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू लॉगिन पे क्लिक करना है। सब उससे पहले आप अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइड में कर लेना है। इससे क्या होगा, आपका जो भी एप्लीकेशन है वो स्मूथली चलने लगेगा। तो चलिए यहाँ पे हम डेस्कटॉप साइड क्लिक कर दिए और उसके बाद यहाँ पे ऊपर में कंटिन्यू क्लिक में हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने में आ जाता है, फिर से username और password यहाँ पे पूछ रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर ऑनलाइन स्टेट बैंक का अगर इसमें login करते हैं तो यहाँ भी आपसे पूछा जाएगा यूज़र नेम और पासवर्ड का यहाँ पे मांग किया जाता है। और यहाँ पे आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के यहाँ पे कैप्चे को फिल करके आप इसे फिर से login कर सकते हैं। लेकिन आपके पास ना तो यूज़र नेम है और ना ही पासवर्ड है, तो आप किस तरह से login कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड इस कैप्चे को यहाँ पे फिल करने के बाद सबमिट कर देते हैं तो आप यहाँ पे login करते हैं। और यहीं पे इसके बगल में यहाँ पे देख सकते हैं forget user name और पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, उसमें आपको क्लिक कर देना। उसमें जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं फॉरगेट माई login password यहाँ का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। उसमें जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन आपको शो कर देगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको forget user name में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको चार ऑप्शन नज़र आ रहा है, लेकिन आपको दूसरे वाले ऑप्शन को क्लिक करना है क्योंकि पहले आपको यूज़र नेम को फॉरगेट करना होता है। तो चलिए दूसरे नंबर में हम क्लिक कर दिए, उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने में अलग पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको अपना पासबुक के हिसाब से यहाँ पे पूरा चीज़ फिल कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं सी I F number है, ये आपको आपके पासबुक में मिल जाएगा। उसके बाद नीचे में कंट्री को आपको सेलेक्ट कर लेना है, इंडियन में वहाँ पे आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे डाल देना। उसके बाद नीचे में वो कैप्चे को फिल कर देना है। फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट में क्लिक कर देना। उसके बाद आपके जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसमें एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को यहाँ पे आपको डाल देना है। यहाँ पे देख सकते हैं इंटर ओटीपी। अगर किसी कारण उस ओटीपी नहीं आता है फिर से आप दोबारा रीसेंड करके ओटीपी आप मंगा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सामने में ओटीपी आ चुका है। इस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद यहाँ पे कंफर्म में क्लिक कर देते हैं। कंफर्म में क्लिक करने के बाद फिर से आपको आपके सामने में यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम आ जाए। यहाँ पे देख सकते हैं login username. इस यूज़र नेम को आपको स्क्रीनशॉट लेना है या फिर कहीं पे लिख के रख लेना है। तो इसको लिख लेते हैं। लिखने के बाद फिर से आपको login करना है, SBI online banking को फिर से login करना होता है। तो चलिए यहाँ पे हम login में क्लिक कर देते हैं। उसके बाद डेस्कटॉप साइड में अगर नहीं है तो आपका मोबाइल फिर से डेस्कटॉप साइड में क्लिक कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू में login में क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम आपको तो मिल गया, लेकिन आपको पासवर्ड अभी तक नहीं मिला है। तो आपको फिर से क्या करना, forget password उसी ऑप्शन को आपको फिर से क्लिक करना होता है। तो चलिए उसी ऑप्शन को हम क्लिक कर देते हैं। उसी ऑप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने में उस बॉक्स को यहाँ पे क्लिक कर देना, चार ऑप्शन आ जाता है। आपको यहाँ पे फॉरगेट माई login password में क्लिक करना है, उसी में क्लिक रहने देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट में हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसमें क्लिक जैसे करते हैं फिर से नया पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे आपको जो भी डिटेल यहाँ पे पूछ रहा है उस डिटेल को यहाँ पे फिल करना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं username यहाँ पे पूछ रहा है, तो आप अभी जो username बनाए थे, जो लिखे थे, उस username को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद नीचे में आपको अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद कंट्री आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिर से डालना है और आपके पासबुक में जो भी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे डालना है और उस कैप्चे को यहाँ पे फिल कर देना है। सारा डिटेल भरने के बाद आपको अपने पासबुक के हिसाब से पूरा चीज़ यहाँ पे डिटेल भरना है और username डालना है और कैप्चे को डालने के बाद यहाँ पे सबमिट के बटन में आपको क्लिक कर देना है। चलिए इसे फिल करने के बाद सबमिट में क्लिक कर दिया। उसके बाद आपके सामने ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। अगर ओटीपी नहीं आता तो रिसेंड ओटीपी आप कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे ओटीपी आ गया, उसके बाद कन्फर्म में क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने में तीन ऑप्शन आएगा। आप तो चाहे एटीएम कार्ड के द्वारा यूज कर सकते हैं या फिर आपके पास प्रोफाइल पासवर्ड है तो उसके द्वारा भी लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आपको बैंक, बैंक ब्रांच में जाके यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए हमारे पास एटीएम है तो हम एटीएम को सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि हम घर बैठे करना चाहते थे इसलिए एटीएम को सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद सबमिट कर दिए। सबमिट करने के बाद आपके सामने में अलग से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपके एटीएम में जो भी डिटेल है वो डिटेल आपके सामने यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म में क्लिक कर देना है। कंफर्म में क्लिक करने के बाद आपको अपने एटीएम कार्ड में देखना है कि मंथ और ईयर्स कौन सा है, कार्ड होल्डर में नेम क्या है, उसमें स्पेलिंग के साथ लिखना है। उसके बाद आप यहाँ पे पिन डाल देना। पिन डालने के बाद यहाँ पे कंफर्म कर देना। यहाँ पे सक्सेसफुल यहाँ पे हो जाएगा। सक्सेसफुल हो जाने के बाद आपको यहाँ पे आपको अपने मन पस, पसंदीदा आपको पासवर्ड यहाँ पे सेलेक्ट करना हो तो यहाँ पे रखना होता है। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से पासवर्ड यहाँ पे रख सकते हैं। पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, आपका लेटर स्मॉल लेटर होना चाहिए, कैपिटल लेटर होना चाहिए, उसमें नंबर होना चाहिए और स्पेशल कैरेक्टर भी उसमें होना चाहिए। तो इस तरह से पासवर्ड यहाँ पे बना लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड बना के हम यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पे सबमिट कर दिया और यहाँ पे पासवर्ड यहाँ पे जो डाल दिए हैं और इसे सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने का यहाँ पे मेरा पासवर्ड बन चुका है। अब इसे यहाँ पे देख सकते हैं your login password has been reset successfully यहाँ पे आ चुका है, मैसेज आ चुका है। इस तरह का मैसेज आ जाए तो आप समझिए आपका पासवर्ड बन गया। अब यहाँ पे आपको योनो एप्लीकेशन को ओपन करना है, वहाँ पे जाके लॉगिन करना है। देखते हैं कि लॉगिन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम yono SBI को हम यहाँ पे ओपन कर लिए और यहाँ पे username जो हमको मिला था उसको डालने के बाद, पासवर्ड डालने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने में ऑप्शन आ जाएगा। इस बॉक्स में आपको टिक लगा देना। इसमें टिक लगाने के बाद यहाँ पे कंफर्म एक्सेप्ट में आपको क्लिक कर देना। इसमें एक्सेप्ट में क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डाल देना। उसके बाद यहाँ पे सबमिट में क्लिक कर देना। यहाँ पे देख सकते हैं ये हो गया है सक्सेसफुल, यहाँ पे हो चुका। आप यहाँ पे अगर फिंगर डालना चाहते हैं तो फिंगर भी डाल सकते हैं, नहीं तो इसे छोड़ भी सकते हैं और पिन डाल के आप इसे लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम यहाँ पिन जो बनाया है उस पिन को यहाँ पे हम डाल देते हैं। तो जो भी पिन है डालने के बाद इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो चलिए पिन को डाल दिए और यहाँ पे login करते हैं। login करने के बाद कुछ जिस तरह से आपके सामने में yono SBI का पूरा चीज़ डिटेल आ जाएगा और यहाँ से आप अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस लाल कलर के बटन को दबा दीजिए और साथ में इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ।